थोड़ा सोच उधार में लोगों ने कैसी कैसी तरकीवे निकाली पाप करते हैं गंगा में इसनान कर रहा थे अब गंगा में इसनान करने का और पाप के मिटने से क्या संबंध हो सकता दूर का भी कोई संबंध नहीं हो सकता गंगा का कसूर क्या है पाप तुमने किया और ऐसे अगर गंगा धोधो के सब के पाप लिती रही हो तो गंगा के लिए तो नर्क में भी जगे न मेली इतने पाप इखटे हो गए होंगे और अगर इतना ही आसान हो पाप तुम करो गंगा में डुपकी लगाओ और पाप हल हो जाएं तब तो पाप करने में बुराई ही कहां रही सर्फ गंगा तक आने जाने का स्थम तो जो गंगा के किनाही रह रहे हैं उनका दुफ कहना ही क्या तुमने तीर्थ बना लिए तुमने छोटे छोटे पुर्णे की तरकीवें बना लिए ताकि बड़े बड़े पापों को तुम जोटला दो बुला दो छोटा मोटा अच्छा काम कर लेते हो अस्पताल को दान दे देते हो दान उसी चोरी में से देते हो जिसका प्राशित कर रहे हो लाग की चोरी करते हो, दस रुपया दान देते हो लेकिन लाग की चोरी को दस रुपय के दान में ढाक लेना चाहते हो तुम किसे धोखा दे रहा हो या इतना भी नहीं करता कोई रोज सुबह बैट के पान दस मिल्ट माला जप लेता है माला के गुरिये सरका लेता है सुचता है हल हो गया या राम राम जप लेता है या राम नाम छपी चदरिया ओड़ लेता है सुचता है माम दाहल हो गया जैसे राम पर कुछ एहसान हो गया